इस अजीब ऑर्ब पर निवासी आपके विशिष्ट एलियंस नहीं थे। वे संकी जीव थे जिन्हें जोग्रियन के नाम से जाना जाता था। ये प्राणी एक हंसमुख झुंड थे जिनमें इंद्रधनुष से ढके फर जैसी अजीब विशेषताएं थीं। तीन आंखें और एक मधुर गुनगुनाहट के माध्यम से संवाद करने की क्षमता। एक दिन जारे द जोग्रियन, एक खास तौर पर जिज्ञासु और साहसी प्राणी, एक प्राचीन वस्तु के पास आ गिरा। इंट्रिग्यूड, जारे ने इसे छूने से रोक नहीं पाया और एक प्रकाश के झलक में छोटे जोग्रियन ने खुद को एक बिल्कुल अलग गैलेक्सी के एक हिस्से में पाया, जिसे जानते हुए जारे को नहीं था वह ब्लिप्रिन ग्रह पर उतरी थी, जो ब्लिपियंस का घर है, एक प्रजाति जिसे जाना जाता है। उनकी तकनीकी क्षमता। ब्लिपियंस को अनपेक्षित मेहमानों से मजाक नहीं था, खासकर उन्हें जो सिर्फ खाली हवा से प्रकट हुए ग्रह के शासक राजा ब्लीपो जारे को अपने राजदरबार में बुलाया। अपने आप को समझाओ, घुसपैठिया, राजा ब्लीपो, उसकी तीन आंखें जारे पर संकुचित हो रही हैं हकलाते हुए जारे ने अपनी आकस्मिक यात्रा और रहस्यमयी ओर को व्यक्त करने की कोशिश की। हालांकि ब्लिपियन संदेह में थे। उन्होंने पहले कभी जोग्रियन नहीं देखा था और जारे के इंद्रधनुषी रंग के फर और मधुर गुनगुनाहट उनके लिए काफी विदेशी थे। जब जारे ने ब्लिपियंस के साथ तर्क करने की कोशिश की तब उनमें अफरा तफरी मच गई। जारे के गायब होने से पूरा ग्रह अस्त व्यस्त हो गया था। जोग्रियंस ने अपने खोए हुए दोस्त को वापस लाने के लिए एक काउंसिल बुलाया। अपनी प्राचीन खोपड़ियों से परामर्श करने के बाद उन्होंने खोजा कि जिस रहस्यमय ऑर्ब को जारे ने छुआ था उसमें आकाश गंगा के बीम ग्रहण करने की शक्ति थी। जारे को वापस लाने के निर्णय के बाद कुछ जोग्रियन इस मिस्टिकल ऑर्ब को ढूंढने के लिए सफर पर निकले। डब्बा रास्ते में अजीब ग्रहों से मुलाकात हुई, विचित्र चरित्रों से मिले और चुनौतियों का सामना करना पड़ा जो उनकी एकता का परीक्षण करती थी। कोरकोन के बारे में यह जाना जाता था कि वह यात्रियों पर प्रैंक्स खेलता। जोग्रियन की खोज से उत्सुक कोरकोन ने उनकी यात्रा में तड़का डालने का फैसला लिया। उनकी खगोलीय उंगलियों के एक झटके से वह जोगर और ब्लिपिन के ऑर्ब्स को अदला बदली कर दिए। ब्लिपिन पर वापस जारे का गुस्सा बढ़ता जा रहा था क्योंकि ब्लिपियंस उसकी कहानी पर विश्वास नहीं कर रहे थे। इस दौरान जोगर पर जोग्रियंस हैरान रह गए जब उन्होंने अपने कब्जे में आया और अपनी रहस्यमय चमक खो दी होती देखी। दोनों समूहों को अपनी मुसीबत को समझने में संघर्ष करना पड़ रहा था। कोरकोन ने अपने द्वारा बनाई गई अराजकता का आनंद लिया, पर उसे जल्द ही मालूम हो गया कि उसकी शरारत से अनपेक्षित परिणाम हो गए थे। जोगर और ब्लिपिन के एक बार सामंजस्यपूर्ण ग्रह अब अराजकता के कगार पर थे। गलतफहमियों और भ्रम के बीच अपनी की गई मेज के बारे में अपराधी महसूस करते हुए कोरकोन ने हस्तक्षेप करने का फैसला लिया। उसने अपनी उंगलियों की एक और दयालु लहर के साथ और उसको उनके मूल स्थानों पर वापस बदल दिया। जारे अचानक खुद को जोगर पर वापस पाई और जोग्रियन अब चमकते ऑर्ब के साथ अपने दोस्त को वापस पाकर राहत महसूस कर रहे थे। कोरकोन की मदद के लिए आभारी होते हुए जारे और जोगेरियन ने खास उत्सव आयोजित किया जिसमें वे ब्लिपियंस को शामिल करना चाहते थे। उत्सव में हंसी, संगीत और दोनों ग्रहों के बीच नई दोस्ती का जश्न मनाया गया।
राजा ब्लिपो और जारे अपने अनोखे गुणों के साथ जल्दी से दोस्त बन गए, जिससे अंतरगैलेक्सीय सहयोग की नई युग की शुरुआत हुई और आकस्मिक साहसिक कार्य ने एक अनपेक्षित दोस्ती को जन्म दिया जो जोगर और ब्लिपिन के बीच की दूरी को कम करते हुए नई मित्रता का जन्म दिया। ब्रह्मांड के विस्तार में बंधन समझ और ब्रह्मांडीय शरारत के स्पर्श के माध्यम से बनाए जा सकते हैं।